आज हम आपके लिए लेकर आए हैं स्मोकी फ्लेवर bathua ka raita की recipe, जो कि सर्दियों में बनता है और बहुत ही टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो चलिए फिर बनाते हैं। bathua ka raita बनाने के लिए लगभग डेढ़ सौ ग्राम हमने बथुआ लिया है। बथुआ के जो मोटे डंठल हैं वो आपको हटा देना है। तो बथुए के पत्तों का इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए, इस तरह से जो भी आपको मोटे डंठल ऐसे दिखे उन्हें निकाल देना है। बथुआ जो होता है वो सर्दियों में ही मिलता है मोस्टली, और इसकी जो तासीर होती है वो बहुत गर्म होती है। साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो किसी न किसी रूप में आपको इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो यहाँ पर हमने बथुआ को साफ़ करने के बाद बॉईल कर लिया था, और बॉईल करने के बाद जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए इसके बाद इसको मिक्सी में पीस लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर पीस के रेडी कर लिया है। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो यहाँ पर एक बाउल में हम लेंगे छाछ। तो बस दही था एक कटोरी, दही को हमने थोड़ा पानी डाल करके ऐसे मथ लिया तो इस तरीके की छाछ तैयार हो गई है। ये जो हमने बथुआ पीस के रेडी किया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। bathua ka raita banana बहुत ही सिंपल है, झटपट बनके तैयार हो जाता है। सर्दियों में आप इसका सेवन ज़रूर करें। ये देखिए, बथुए का जो पेस्ट है उसे हम छाछ के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसमें छाछ की मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से बढ़िया से मिला देना है और देखने में कितना बढ़िया लग रहा है, टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। साथ ही साथ एक चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक डाल देंगे। आधा चम्मच हमने भुना हुआ जीरे का पाउडर डाला है। और बस इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। आप चाहें तो इसे बिना तड़के के भी खा सकते हैं, बट इसमें हम एक तड़का लगाएंगे जिससे इसका जो टेस्ट और फ्लेवर है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए फिर तड़के की तैयारी करते हैं। यहाँ पर गैस पे मैंने एक चमचा रखा है, इसको हम थोड़ा गर्म कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे लगभग वन टेबल स्पून के जितना सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा हम इसमें एक छोटी चम्मच जीरा ऐड कर देंगे, साथ ही साथ चुटकी भर हींग डाल देंगे। अब इसे हमें अच्छे से तड़कने देना है, थोड़ी आग लग जाने देंगे। इसके बाद इस तड़के को हम बहुत ही सावधानी पूर्वक रायते में ऐसे डाल देंगे और तुरंत ही एक प्लेट से कवर कर देंगे, जिससे कि जो इसका स्मोकी फ्लेवर है वो रायते में बढ़िया से आ जाए। तो ये देखिए, ये हमारा जो तड़का है वो रायते पे लग चुका है। मिला देंगे बढ़िया से और ये बहुत ही टेस्टी हमारा bathua ka raita बनके तैयार है। आप में से कितने लोगों ने bathua ka raita खाया है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे यहाँ पर इसे बथुआ कहते हैं, आप लोग इसे क्या कहते हो ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।